नमस्कार शोताओं, मुख्य प्रादेशिक समाचारों के साथ मैं शुब्रा भट्टा चारे 36 गड़ विधान सभा का बजट सत्र कल 1 मार्च से शुरू हो रहा है 24 मार्च तक चलने वाले इस सत्र के दौरान कुल 14 बैटके होंगी सत्र के शुरू आतकल राजिपाल के अभी भाशन से होगी वही मुख्यमंत्री आगामे वित्ति वर्ष के लिए बजट 6 मार्च को पेश करेंगी शिशू के स्वास्त और पोशन की बहतर देख भाल के लिए प्रदेश में आज से शिशू संग्रक्षन माह शुरू हो गया है 31 मार्च तक चलने वाले इस माह के दौरान 9 माह से 5 वर्ष तक के बच्चों को विटामिन A का प्रोफिलेक्टिक डोस पिलाया जाएगा 36 माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा आयोजित कक्षा बार्मी के मुख्य परिक्षा कल 1 मार्च से और कक्षा दस्वी की परिक्षा 2 मार्च से शुरू होगी परिक्षा का समय सुबह 9 बजे से 2 पहर सवा 12 बजे तक रहेगा रायपूर विकास प्राधिकरण ने अप्रधान मंत्रे आवास योजना के इंतरगत कमल विहार, इंदर प्रस्त रायपूरा और बोरिया खुर्थ की फ्लैट सियोजना तथा स्वतंत्र मकान की बकाया राशी के संपूर राशी के भुकतान पर सरचार्ज राशी में 50 प्रतिशत की छूट दी है ये छूट आगामी 31 मार्च तक वर्तमान बकायादारों को ही मिलेगी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष अरुमसाव ने किसान मोर्चाद्वारा सरगुजा जिले के भढ़गाओं में आयुजित किसान आक्रोश रैली को संबोधित करते वे राज्य की कॉंग्रेस सरकार पर किसान विरोधी होने का आरूप लगाया है अंतर राश्ट्री महिला दिवस के उप्लक्ष में रायपूर के बीटी आई मैदान में कल से चेह दिवसे महिला मड़ई शुरू हो गई है इस मड़ई में प्रदेश के सभी जिलों के महिला स्वसाहत असमुहों और महिला उध्यमियों द्वारा निर्मित सामग्रियों के 66 स्टॉल लगाय गये है भारती जनता पार्टी के रायपूर शहर जिला ध्यक्ष जैन्ती पतेल ने पार्टी के जिला कारेकारिनी घुशित कर दी है और भारती टीम ने UAE दुबई में आयजित बैडमिंटन एशिया मिक्स चेंपेंशिप में कास से पदक हासिल किया है विजेता टीम में दक्षिन पूर्व मध्य रेलवेर रायपूर मंडल के खिलाडी इशान भटनागर भी शामिल थे ये थे अब तक के मुख्य प्रादेशिक समाचार नमस्कार